आज की बात, स्वागत। आज की बात को शुरू करते हैं मध्य मार्ग की उस बात से कि जहाँ लोग दुख मुक्ति की ओर चल देते हैं और दुख युक्त जीवन से छुटकारा पाते हैं। जब लोग इस अर्थ में निर्वाण प्राप्त करते हैं तब उनके लिए सब कुछ निर्वाण बन जाता है। इसलिए लोगों को चाहिए कि वे तब तक निर्वाण के पथ पर आगे बढ़ते रहें जब तक उनके लिए सांसारिक क्लेश और निर्वाण एक जैसे हो जाए और दोनों में कोई भेद ना रहे। सांसारिक क्लेश और निब्बाण दोनों में कोई भेद ही ना रहे और समता के भाव से हम जीवन को देखते रहे। जब ये स्थिति बन जाए तब निब्बाण का रास्ता खुलता है और निब्बाण की ओर हम लोग चल देते हैं, यानी कि दुखयुक्त जीवन से छुटकारा पाने की ओर और दुख मुक्ति की ओर चल देते हैं। यह जो सार्वभौम एकात्मता का सिद्धांत है कि वस्तुओं में स्वभावतः कोई भेद चिन्ह होते हैं, इसी को शून्यता कहते हैं। शून्यता का अर्थ है अयथार्थता, अनुत्पत्ति, निस्वभावता और अभिन्नता। क्योंकि वस्तुओं का न तो कोई अपना रूप होता है न लक्षण है, इसलिए हमारे लिए यह कहना संभव नहीं कि उनकी उत्पत्ति होती है या उच्छेद होता है। वस्तुओं का ऐसा कोई अपना स्वभाव नहीं होता जिसके कारण उनका भिन्न-भिन्न शब्दों में वर्णन किया जा सके, इसलिए वस्तुओं को अयथार्थ कहा जाता है, क्योंकि वो किसी विशिष्ट रूप में बनी नहीं रहती है, वो उसे उससे बदल जाती है, परिवर्तित हो जाती है। जैसा कि ऊपर बताया गया है कि सभी वस्तुओं की उत्पत्ति और उच्छेद हेतु और प्रत्ययों के कारण होता है। कोई भी वस्तु अपने आप अस्तित्व में नहीं रह सकती। हर एक वस्तु अन्य हर वस्तु से संबंधित हुआ करती है। कोई भी स्वतंत्र रूप से कोई चीज बनती नहीं है। हर चीज एक दूसरे वस्तु का एक नया रूपांतरण होती है, एक नया बदलाव। जहां जहां प्रकाश होता है वहां छाया होती है, जहां जहां दीर्घता होती है वहां लघुता होती है, जहां जहां सफेद होता है वहां काला भी होता है। इस प्रकार वस्तुओं को अपना स्वभाव स्वयं सिद्ध नहीं होता, इसलिए उन्हें अयथार्थ कहा जाता है। ये बड़ी सामान्य सी बात है कि जब भी किसी उजाले को दिखाना है तो छाई को भी दिखाना होगा।
क्योंकि वो उजाला छाई के साथ होता ही है। प्रकाश और छाया, ये दोनों साथ होते हैं। अंधेरा और उजाला, अगर उजाले को समझाना ही है तो अंधेरा दिखाना होगा। बगैर अंधेरे के हम उजाले को कैसे समझाएँगे? हमें जब भी कभी अच्छाई को विश्लेषित करना है तो हमें यह बताना ही होता है कि बुराई क्या है। अगर बुराई ही नहीं है तो अच्छाई का बखान कैसे करें, अच्छाई का विश्लेषण कैसे करें, अच्छाई को कैसे समझाएँ? और इसलिए किसी भी वस्तु का कोई यथार्थ रूप हमारे सामने नहीं होता है। हमें दूसरी चीज का आधार बनाकर ही उसको बताना होता है। और इसलिए चीजों का ये जो सिलसिला है, ये सिलसिला यूँ ही एक रूप से दूसरे रूप की ओर, दूसरे रूप से तीसरे की ओर, तीसरे से चौथे की ओर और ऐसे अनंत की ओर ये चलता ही रहता है। जहां जहां सफेद होता है वहां काला भी होता है और इस प्रकार वस्तुओं को अपना स्वभाव स्वयं सिद्ध नहीं होता, इसलिए उन्हें अयथार्थ कहा जाता है। अब इस तर्क के अनुसार निर्वाण का अज्ञान या मोह से कोई पृथक अस्तित्व नहीं होता, नहीं अज्ञान का निर्वाण से, क्योंकि वस्तुओं के मूल स्वभाव में कोई भिन्नता नहीं होती, उनमें परस्पर भिन्नता नहीं हो सकती। लोग अक्सर वस्तुओं में उनकी उत्पत्ति तथा उच्छेद को देखते रहते हैं। ये बहुत सारे लोगों का अपना स्वभाव है कि वो चीजों को उनकी उत्पत्ति और उनके उच्छेद के रूप में देखते हैं कि भाई इसकी उत्पत्ति कैसे हुई और इसका उच्छेद कैसे होता है। अधिकतर लोगों का यही मानना है। तब उन्हें ज्ञान होता है कि वस्तुओं में उत्पत्ति उच्छेद दोनों होते ही नहीं है, तब उन्हें उनकी अभिन्नता का साक्षात्कार हो जाता है। लेकिन जब कोई वैज्ञानिक किसी भी चीज के निर्माण की दृष्टि से, उसकी उत्पत्ति की दृष्टि से और फिर उसके उच्छेद की दृष्टि से जब अपना अध्ययन शुरू करता है और अपने अध्ययन को आगे आगे बढ़ाता है और जब उस अध्ययन की गहराई में चला जाता है, तब पता चलता है कि इस चीज का न तो कोई अस्तित्व है और न ही कोई अंत है। इस चीज का, माफ कीजिएगा, इस चीज की न तो कोई उत्पत्ति है और न ही इसका कोई अंत है। तो इसमें क्या है? तो ये एक धारा है जो धारा बहती चली जा रही है और चीजें एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, तीसरी के बाद चौथी, चौथी के बाद पांचवी, पांचवी के बाद छठी, ऐसे इतना सातत्य क्रम है उसका। अब इसको अगर हम समझना चाहें तो कैसे समझें? जैसे कि हम अपने जन्म को समझें।
हम एक छोटे बच्चे के रूप में जन्म लेते हैं और वो बालक नन्हा सा अबोध बालक जैसे जैसे बढ़ता है, उसका चेहरा खोता चला जाता है, उसका आकार बढ़ता चला जाता है, उसके क्रियाकलाप बढ़ते चले जाते हैं। वो जैसे बच्चा होता है वैसे जवान नहीं होता, जैसे जवान होता है वैसे बूढ़ा नहीं होता। ये ऐसे तीन स्टेप्स तो हम देख लेते हैं, लेकिन इसमें हर दिन हर पल होने वाला जो बदलाव है, उस बदलाव को बड़ी सूक्ष्मता से अगर हम अध्ययन करने लगे तो हम पाएंगे कि हम हर दिन बदल चुके होते हैं। और ये जो बदलाव की ये जो सतत धारा है, ये जो बदलाव की गति है, इसके कारण तथागत कहते हैं कि किसी का कोई यथार्थ रूप नहीं होता। चीज़ें अस्तित्व में तो होती है, लेकिन उनका कोई यथार्थ रूप हमारे सामने नहीं होता है। कई बार ऐसा होता है कि लोग आत्मा के अस्तित्व को मानते हैं, इसलिए अपनी वस्तुओं के प्रति आसक्त हो जाते हैं, किंतु मूल में जहां आत्मा ही नहीं होता वहां अपनी वस्तुओं का होना कैसे संभव है? आत्मा और अपनी वस्तुओं का कोई अस्तित्व नहीं होता, ये जानने से ही अद्वैत का साक्षात्कार हो जाता है। और लोग पवित्रता या अपवित्रता को मानते हैं और उनका आग्रह रखते हैं, किंतु मूलतः वस्तुओं में न तो पवित्रता होती है और न ही अपवित्रता। ये दोनों मनुष्यों की कल्पनाओं का खेल है। ये तो हम तय करते हैं कि क्या चीज़ें पवित्र हैं और क्या चीज़ें अपवित्र हैं। ये तो हमारी कल्पनाओं का खेल है। वास्तव में कोई चीज़ें, कोई वस्तुएं पवित्र या अपवित्र नहीं होते हैं। लोग मानते हैं कि अच्छाई और बुराई मूलतः भिन्न होती है, किंतु इन दोनों का अपना कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता। निब्बाण पथ पर चलने वाले लोग इन दोनों में कोई भेद नहीं करते, अतः वे न तो अच्छाई की प्रशंसा करते हैं और न ही बुराई की निंदा, और न अच्छाई का तिरस्कार करते हैं और न बुराई को क्षमा। जो निब्बाण की राह चलने वाले जो लोग होते हैं, जो अपने दुखयुक्त जीवन से छुटकारा पाने की ओर चल दिए हैं, यानी कि दुखों से मुक्ति का रास्ता जिन्होंने अंगीकार कर लिया है, वो न तो बुराई की निंदा करते हैं और न ही अच्छाई का की प्रशंसा करते हैं। अच्छाई बुराई दोनों को बड़े समदृष्टि से देखते रहते हैं और उसको अनुभव में ले आते हैं कि क्या चीज़ को अपने साथ रखना है और क्या चीज़ को अपने साथ नहीं रखना है।
लोग दुर्भाग्य से डरकर सौभाग्य की अपेक्षा करते हैं, किंतु इन दोनों का ध्यानपूर्वक निरीक्षण किया जाए तो बहुत बार दुर्भाग्य ही सौभाग्य सिद्ध होता है और सौभाग्य दुर्भाग्य। और इसलिए ज्ञानी पुरुष सफलता से फूल न उठाकर या असफलता से निराश न होकर जीवन की सभी बदलती परिस्थितियों का समवृत्ति से सामना करना जानते हैं और इस प्रकार अद्वैत अभिन्नता के तत्व का साक्षात्कार किया जा सकता है। यदि हमें सफलता से बहुत ज़्यादा खुशी ना हो और असफलता से दुख ना हो तो ये जो समवृत्ति है, इस समवृत्ति से हम जब जीवन का सामना करना सीखते हैं तो तब यकीन मानिए कि पीड़ाएँ, दुख, दर्द ये बिल्कुल हमारे रास्ते से हट जाते हैं। इसलिए पारस्परिक भिन्नता जताने वाले ये शब्द, जैसे कि सत्य और असत्य, सांसारिक तृष्णा और सत्य ज्ञान, पवित्रता और अपवित्रता, अच्छाई और बुराई, ये सारे शब्द जो विरोधाभासी है, इसमें से कोई भी अपने सत्य स्वभाव में जाना या व्यक्त नहीं किया जा सकता। जब लोग ऐसी संज्ञाओं तथा उनसे उत्पन्न होने वाली भावनाओं से मुक्त रहते हैं, तब उन्हें शून्यता के सार्वभौम सत्य का साक्षात्कार होता है। वो स्थिति जो उपेक्षा का भाव है, जहाँ किसी भी ओर झुकना नहीं है, किसी भी ओर बल नहीं है, किसी अति की ओर भी नहीं, किसी निचले स्तर पर भी नहीं, ना ऊपर ना नीचे, कोई भी अति नहीं, और किसी भी तरफ ऐसा झुकाव नहीं। समवृत्ति के साथ जीवन का सामना, बस यही है दुखों से मुक्ति का रास्ता। और दुख मुक्त जीवन का ये जो मार्ग अंगीकार करके जो लोग चलते हैं, वास्तव में अपने जीवन में सफलताएं ही सफलताएं पाते हैं। आज की बात में बस इतना ही।